आज मैं आपके बीच में एक स्पेशल वीडियो लेकर प्रस्तुत हुआ। जी हाँ, बिल्कुल आपने ठीक सुना, आज की वीडियो बिल्कुल स्पेशल होने वाली है। सबसे पहले आप सभी को कॉन्ग्रेचुलेशंस, आप सभी ने अपनी टेंथ क्लास का जो है पहला पड़ाव जो हमारे करियर का होता है उसको पार कर लिया। सभी को अच्छे मार्क्स के लिए शुभकामनाएँ, जिसके थोड़े कम नंबर रह गए हैं उसको भी शुभकामनाएँ। लेकिन आगे का जो हमारा करियर का जो हमें चुनाव करना है उसी से जुड़ी हुई आज हमारी वीडियो है। मैं इस वीडियो में आपको विभिन्न प्रकार की जो हमारी after plus two, after plus two जो हमारा करियर जो चलना होता है या फिर टेंथ के बाद में मुझे कौन सी स्ट्रीम चूज करनी होती है, आप सभी अब तक जान गए होंगे कि आर्ट, Commerce और Science हमारी जो है वो तीन स्ट्रीम जो है वो चलती हैं। तो अभी वो समय है जब मुझे स्ट्रीम चूज करनी है और इसके बाद में फिर मेरे पास में कोई किसी भी प्रकार का रास्ता नहीं होगा अगर मैंने गलत स्ट्रीम चूज कर ली। तो ये वीडियो जो है वो आपको स्ट्रीम चूज करने में या फिर हम किन किन चीजों से हम बचें जब हमें स्ट्रीम चूज करनी है, उन सभी से रिलेटेड जो है वो आज की वीडियो में आपके बीच में लेके आया हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो और सारी डिटेल हम वहीं पर समझते हैं। पूरा वीडियो देखिएगा, अच्छे से समझ में आएगा। चलिए शुरू करते हैं।
चलिए आज का टॉपिक शुरू करते हैं फटाफट से। सबसे पहले वीडियो शुरू करने से पहले वो चीज़ें जो हर स्टूडेंट को जो है वो जान लेनी चाहिए जिससे उनको बचना है। टेंथ जस्ट पास किए आपने, बहुत सारी जो है वो भ्रांतियाँ मन में आएंगी, बहुत सारे लोग आपसे मिलेंगे, तरह तरह के सजेशन देंगे, तो आपके करियर से रिलेटेड अब आपको जो है ना वो सबसे महत्वपूर्ण फैसला लेना है। इस पड़ाव के ऊपर बहुत से छात्र जो हैं वो गलती कर देते हैं, जिसका खामियाजा उन्हें फिर पूरे कैरियर में भुगतना पड़ता है, क्योंकि फिर से स्ट्रीम चूज करना, चेंज करना, तो अलग-अलग तरह की चीज़ें आ जाती हैं फिर उसके बाद में। तो क्या-क्या चीज़ें जो है वो हमें शुरू में बचना है अभी। सबसे पहले किसी के दबाव में ना आकर या दोस्तों को देखकर फैसला ना लें। दसवीं के बाद आपका एक फैसला यह तय करेगा कि आप आगे जाकर क्या बनेंगे। ग्यारहवीं कक्षा में प्रवेश लेते समय आपको Science, Commerce और Arts किसी एक स्ट्रीम को जो है वो चुनना होगा। स्ट्रीम के चुनाव में कोई जल्दबाजी ना करें, किसी के दबाव में ना आएं, अपनी रुचि को पहचानने का प्रयास करें, हर स्ट्रीम की पूरी जानकारी लें। Arts हो या विज्ञान हो या फिर Commerce हो, हर स्ट्रीम में आगे बढ़ने की क्या संभावना है, आपकी रुचि के हिसाब से क्या वो स्ट्रीम आपके लिए बेहतर है, ये जानना आपके लिए बेहद ज़रूरी है। आमतौर पर देखा जाता है कि स्ट्रीम चयन में माता-पिता का दबाव देखने को मिलता है। ज़्यादातर छात्र अपने अभिभावकों के दबाव में आकर स्ट्रीम का चयन कर लेते हैं, लेकिन अपनी इच्छा अनुसार स्ट्रीम न मिलने के कारण वो अपना बेस्ट नहीं दे पाते। इसीलिए ज़रूरी है कि किसी के दबाव में आकर अपना फैसला ना लें। कई बार क्या होता है कि हमारे जो फ्रेंड सर्कल जो होता है, वो हमारे जो मित्र मंडली होती है, वो जो सा स्ट्रीम लेते हैं, हम भी उन्हीं की मित्र मंडली को छोड़ना नहीं चाहते और हम भी उसी स्ट्रीम को जो है वो ले लेते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने दिमाग में सेट कर लें कि आपकी रुचि किस सब्जेक्ट में है और भविष्य में आप क्या बनना चाहते हैं। उसी हिसाब से फिर आर्ट, Commerce या फिर Science का चुनाव करें। निर्णय लेने से पहले आपको किन किन चीज़ों पर जो है वो गौर कर लेना है। सबसे ज़रूरी चीज़ वो है जो आपको अपनी रुचि पर प्राथमिकता देनी है। फिर अपने जुनून का आकलन कर लेना है कि आप कितना समय दे पाएँगे अपने स्टडी को। अपनी शक्तियों और अपनी कमजोरियों का विश्लेषण कर लेना है, क्या स्ट्रॉन्ग पॉइंट है आपका और किस चीज़ में आप वीक हैं। सही कैरियर विकल्प की पहचान कर लें आप ज़रूर कि आपका कैरियर किस तरफ जाएगा। दूसरों की मदद ले लें, ये सारे जब आप चीज़ें सोचने लग जाएं तो दूसरों की मदद आप ले सकते हैं। उसके बाद ज़्यादा कंफ्यूजिंग हो तो कैरियर काउंसलिंग जो करते हैं लोग, कैरियर काउंसलर बोलते हैं उनको, उनसे बात करके स्ट्रीम का चुनाव कर सकते हैं आप। लोगों की नहीं करें परवाह, कौन क्या कहता है। मान लो आपका रुचि अगर Arts में है और लोग यूं कहते हैं कि इतना इंटेलिजेंट बच्चा होकर भी Arts ले रहा है तो तुम्हें Science या Commerce लेनी चाहिए, लोगों की परवाह ना करें। आपको अपने कैरियर का चुनाव करना है। आप सबसे गाइडेंस लें, आप अपनी रुचि को ध्यान रखें, आप कितने जुनूनी हो सकते हैं, आपके अंदर किस चीज़ की स्ट्रेंथ है, वो सारी चीज़ों को पहचान लें। अपने वरिष्ठ अभिभावक या शिक्षकों के साथ ज़रूर चर्चा करें। अभिभावकों को भी अपने बच्चों पर दबाव नहीं बनाना चाहिए। तो ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो दबाव में ना आकर या दोस्तों को देखकर आप फैसला ना लें, क्योंकि ये आपका कैरियर है, आप अपना जुनून जो है वो खुद ब खुद सेट करें। फिर दूसरी चीज़ जिससे मुझे बचना है, मार्क्स कम आने पर अपना मनोबल ना गिराएं। मार्क्स कम आने पर अक्सर विद्यार्थी जो है वो अपना आत्मविश्वास जो है वो खो देते हैं। निराश हताश होने के बजाय आप इस चीज़ पर विचार करें कि कमी कहाँ रह गई है। आज जो भी सफल हैं वे जीवन में कई बार असफल भी हुए होंगे। कामयाब लोगों की सक्सेस स्टोरीज जरूर पढ़ें। रिजल्ट सब कुछ नहीं है, एक रिजल्ट आपकी कामयाबी का फैसला नहीं कर सकता। इसीलिए निराश होने की जरूरत नहीं है, निराशा को अपने आसपास भी फटकने ना दें। अगर मान लो इस क्लास में आपके का नंबर आ गए हैं, आपके अंदर इतना जुनून होना चाहिए कि आप अगली क्लास में जो है वो वो कर कुछ दिखाएं जो आप कर सकते हैं। फिर इसके साथ में जॉब या प्रोफेशन को प्रोफेशनल कोर्स चुनने में ना करें जल्दबाजी। ऐसी बहुत सी सरकारी नौकरियां और प्रोफेशनल या फिर जॉब ओरिएंटेड कोर्सेज हैं जिनके लिए दसवीं पास की योग्यता मांगी जाती हैं। इनका चुनाव करते समय आप अपनी योग्यता, कमजोरी और ताकत को पहचान लें और कोशिश करें कि अभी से इतनी जल्दबाजी ना करें और अपनी पढ़ाई कैरियर को लंबा ले जाने की तरफ ज़्यादा सोचें। फिर सबसे ज़रूरी चीज़, धोखेबाजों के चंगुल में ना फंसें। अक्सर रिजल्ट आने से पहले या बाद में कई छात्रों को जो है वो विभिन्न प्रकार के इंस्टीट्यूट या फिर कुछ ऐसे धोखेबाज जो नंबर बढ़वाने या ये करने, वो करने इत्यादि की जो है वो जो है वो कांटेक्ट करने लग जाते हैं और अपना अकाउंट नंबर या ओटीपी वगैरह या जो भी डिटेल है वो बच्चा जो है वो शेयर कर देता है और फिर वो अपना जो है वो झांसे में आ जाते हैं बच्चे और अपना पेरेंट्स की मेहनत की कमाई का पैसा जो है वो खो देते हैं। तो ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनसे स्टूडेंट को जो है वो अभी बचना है। फिर बचना है तो हम क्या करें? मैं आज आपको इस वीडियो के अंदर Commerce के जो स्कोप है फ्यूचर में, उसके बारे में मैं आपको डिटेल में बताऊँगा कि Commerce में कैरियर का कितना स्कोप है। क्योंकि मैं Commerce का टीचर हूँ, इसीलिए मैं Commerce के विषय में ज़्यादा अच्छे प्रकार से आप लोगों के साथ में बातें शेयर कर सकता हूँ। तो हर बार अगर बात हम Commerce की करें तो इस स्ट्रीम में हर साल ज़्यादा से ज़्यादा छात्र जो है वो जाना चाह रहे हैं। मतलब कि ट्रेंड जो है वो बहुत अच्छा Commerce का सेट हो चुका है। कारण यह है कि इस विषय का बढ़ता स्कोप और बढ़िया पैकेज मिलता है आपको। मतलब आप बढ़िया से स्टडी कर लेते हैं इसमें तो आपकी सैलरी पैकेज जो है वो आपको अच्छा मिलेगा, चांसेस हो सकते हैं। जो छात्रों का ध्यान अपनी ओर आकर्षित लगातार कर रहा है। सिर्फ यही नहीं, इस स्ट्रीम के छात्र जो है वो आर्ट, जो कला का क्षेत्र है उसमें भी अपना करियर चूज कर सकते हैं। तो मतलब ऊपर वाली स्ट्रीम से हम नीचे वाली स्ट्रीम तक कभी भी जा सकते हैं। तो जब हम Commerce के स्कोप की हम आगे जाके और ज़्यादा डिटेल में बात करेंगे तो इसी से रिलेटेड मैं आगे पूरी की पूरी वीडियो जो है वो फोकस करूंगा Commerce के स्कोप से रिलेटेड, क्योंकि इसके अंदर है भविष्य हमारा बहुत ही सुनहरा। ग्यारहवीं और बारहवीं कक्षा के छात्रों के स्टूडेंट के लिए जरूरी है कि वो Commerce के चुनने और फिर इसके आगे करियर तय करने से पहले तमाम Commerce से जुड़ी हुई संभावना की जानकारी जरूर ले लें। इसीलिए हम आपके लिए लाए हैं Commerce स्ट्रीम के कुछ कोर्सेज की जानकारी जो आपके कैरियर में जो आपके लिए मददगार साबित हो सकती हैं। साथ ही दसवीं के छात्रों के लिए भी ये वीडियो उपयोगी हो सकती है, क्योंकि इन फ्यूचर वो अपना प्लान कर सकते हैं कि अगर मैं Commerce स्ट्रीम में जाता हूं तो मेरे लिए करियर से संबंधित क्या-क्या संभावनाएं रहेंगी। चलिए, अब सबसे पहले दिमाग में ये चीज़ आती है कि यदि जो नीचे अभी बातें आएंगी अगर आप ये जानना चाहते हैं तो आपके लिए आप बिल्कुल सही जगह पर आए हैं, आपके लिए वीडियो जो है वो बिल्कुल परफेक्ट है। इस वीडियो में आप क्या जानेंगे कि Commerce एक्चुअल में है क्या, फिर Commerce से संबंधित कौन-कौन से कोर्सेज हम कर सकते हैं इन फ्यूचर जाके, इसके अलावा क्या भविष्य में Commerce कोर्स करने के बाद किस तरह के मुझे रोजगार मिल सकते हैं, फिर हम जानेंगे कि Commerce कोर्स हम कहां-कहां से कर सकते हैं, और इन सभी प्रश्नों के आंसर खोजने में ये वीडियो आपकी मदद करेगी। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं। सबसे पहले Commerce स्ट्रीम से जुड़े हुए कुछ पूर्वाग्रह, मतलब पहले से ही प्री डिसाइडेड जो है वो दिमाग हम कर लेते हैं, उसी के बारे में थोड़ा सा जिक्र करूंगा। पहले से ही जो हम पहले से सेट कर लेते हैं अपने दिमाग के अंदर कि Commerce किस प्रकार का है, Arts किस प्रकार का, Science किस प्रकार का, तो वो तो उसके बारे में थोड़ी सी बात करते हैं पहले। आमतौर पर Commerce स्ट्रीम को लेकर अधिकांश माता-पिता या फिर अभिभावक एक महान पूर्वाग्रह से ग्रस्त हैं तथा ये सोचते हैं कि Commerce स्ट्रीम केवल गैर स्मार्ट छात्रों के लिए ही उपयुक्त होती है। इसके अतिरिक्त टेक्निकल और रिसर्च प्रवृत्ति वाले छात्रों के लिए Science और सैद्धांतिक अध्ययन और परफॉर्मिंग Arts में रुचि रखने वाले छात्रों को Arts विषय के लिए उपयुक्त बताया जाता है। लेकिन Commerce स्ट्रीम को उन छात्रों के लिए सही बताया जाता है जो क्रचिंग नंबर के साथ सहज अपने आप को महसूस करते हैं और भविष्य में अकाउंटेंट बनना चाहते हैं। तो ये एक अवधारणा से फिक्स कर रखी है जो अकाउंटेंट बनना चाहते हैं। इसीलिए कई छात्रों का ऐसा मानना है कि अन्य स्ट्रीम की तुलना में Commerce स्ट्रीम के तहत अध्ययन का दायरा बहुत ही सीमित है, मतलब अकाउंटेंट के अलावा और हम कहीं जा ही नहीं सकते। लेकिन आज हम इस वीडियो में सीखेंगे और लेकिन यह एक आम बात है कि और इसे Commerce या किसी और स्ट्रीम के विषय में अक्षर से सही नहीं कहा जा सकता। तो इस प्रकार की चीजें जो है वो सही नहीं कह सकते हम। Commerce स्ट्रीम लेने वाले छात्रों के लिए कुछ विषय और स्पेशलाइजेशन एवं स्टडी ऑप्शन एक विस्तृत श्रृंखला में आगे विस्तार से हम इसमें चर्चा करेंगे। Commerce स्ट्रीम से जुड़े पूर्वाग्रह के बावजूद भी पिछले कुछ दशकों से, पिछले कुछ सालों से इस विषय की लोकप्रियता में लगातार तेजी से वृद्धि हो रही है। बढ़ती अर्थव्यवस्था, प्रोफेशनल कैरियर का सुनहरा अवसर और उच्च स्कोरिंग की वजह से हाई स्कूल या उसके बाद इस सब्जेक्ट को लेने की प्रवृत्ति जो है वो छात्रों में लगातार बढ़ रही है। तो एक मतलब अब ट्रेंडिंग जो है वो स्ट्रीम जो है वो Commerce बनकर उभर रही है एज कंपैरिजन टू Arts और Science. तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि असल में Commerce है क्या। तो सबसे पहले हम यही जान लेते हैं कि असल में Commerce है क्या, फिर उसके बाद इसको स्कोप देखते हैं। आसान से शब्दों में अगर मैं कहूँ तो Commerce का मतलब होता है व्यापार, और व्यापार में सहायता करने वाले तत्व जैसे कि क्या हो सकते हैं, ट्रांसपोर्ट, बैंक, बीमा कंपनी, गोदाम, माल इत्यादि। वाणिज्य में, Commerce को हिंदी में वाणिज्य कहते हैं, वाणिज्य में इन्हीं तत्वों का जो है वो हम अध्ययन करते हैं। इसीलिए इस क्षेत्र में रोजगार के काफ़ी अच्छे स्कोप मिल जाते हैं, क्योंकि हम जो है वो उद्योग बहुत अधिक तेजी से डेवलप हो रहे हैं हमारे देश के अंदर, इंडस्ट्रियल एरियाज बहुत डेवलप हो रहे हैं। Commerce में जो वाणिज्य संकाय का एक ऐसा विषय है जो अधिकतर लोगों को पसंद होता है और बिजनेस या फिर उद्यमी में रुचि रखने वाले, मतलब बिजनेस तो जो एस्टेब्लिश है, उद्यमी जो नया बिजनेस शुरू करना चाहते हैं, में रुचि रखने वाले अधिकतर छात्र Commerce विषय का ही चुनाव करते हैं। बढ़ती बेरोजगारी के कारण आजकल इस क्षेत्र में कैरियर बनाने के लिए काफ़ी ज़्यादा छात्र जो है वो कोशिश में लगे हुए हैं और सफल भी हो रहे हैं। Commerce की पढ़ाई तो अब ज़्यादातर स्टूडेंट से जो है वो नौवीं के आसपास जो है वो हमें इकोनॉमिक्स के चैप्टर पढ़ाना शुरू कर देते हैं। Economics is a part of commerce stream, तो उसी में शुरू हो जाते हैं हमारे। बारहवीं में Commerce की पढ़ाई के बाद में कई परंपरागत कोर्स आसानी से किए जा सकते हैं, लेकिन उनका स्कोप Commerce की अपेक्षा कम है। तो Commerce के कोर्सों का मुख्य बिंदु उद्यमी बनना है, नई नई चीज़ें खोज करने वाला बनना है व्यवसाय के क्षेत्र में, और समाज में रोज़गार उपलब्ध करवाना है। देखो, अगर फैक्ट्रीज वगैरह लगी होती हैं तो फैक्ट्री एक मालिक लगाता है और वो रोज़गार जो है वो कई लोगों को दे पाता है, तो रोज़गार देने वाले भी Commerce वाले बन पाते हैं। कृषि, औद्योगिक देश, विदेशी बैंक हो या फिर बाजार में उतार चढ़ाव का जायजा लेना हो, फिर कोई बहुराष्ट्रीय कंपनी हो, हर जगह आजकल जो है वो Commerce वाले स्ट्रीम वाले बच्चे को, कैंडिडेट को ही महत्व ज़्यादा दिया जाता है। यदि आप भी Commerce के साथ हैं तो आप इस फील्ड में एक बेहतरीन कैरियर जो है वो बना सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं हम, Commerce रिलेटेड कोर्सेज कौन-कौन से आएंगे डिटेल में जिक्र करेंगे। अभी सिर्फ मैं Commerce के जो कॉमन कॉमन से जो हैं वो हमारे, हम after plus two plus one में हम Commerce लेंगे, प्लस टू Commerce चलेगी हमारी, फिर उसके बाद में हम कॉलेज में जाएंगे तो वहाँ पर हम बीकॉम कर सकते हैं, बीकॉम ऑनर्स कर सकते हैं। अभी मैं डिटेल में बताता हूँ कि ये क्या होते हैं। फिर इसके अलावा हम बीकॉम एलएलबी कर सकते हैं, फिर बीबीए एलएलबी कर सकते हैं, हम बीबीए कर सकते हैं, बीसीए कर सकते हैं, और जो इन सब का एक प्रो वर्जन है सीए, सीएस या फिर आईसीडब्ल्यूए हम कर सकते हैं Commerce स्ट्रीम लेने के बाद में। चलिए डिटेल में जानते हैं। सबसे पहले बीकॉम या फिर बीकॉम ऑनर्स। तो बीकॉम बीकॉम ऑनर्स में कोई ज़्यादा फर्क नहीं है। बीकॉम एक जर्नल कोर्स होता है Commerce का, और बीकॉम ऑनर्स में किसी एक सब्जेक्ट का स्पेशलाइजेशन लेकर हम बीकॉम करते हैं। जो लोग बिजनेस करना चाहते हैं वे अधिकतर Commerce विषय का ही चुनाव करते हैं, ऐसा हमने अभी वीडियो में सुना, क्योंकि Commerce के बाद में हम अपने बिजनेस को आसानी से स्टार्टअप कर सकते हैं। यदि आपने बारहवीं कक्षा में या प्लस वन बारहवीं कक्षा में Commerce से की है तो आपको कई डिग्री कॉलेजेस के ऑप्शन मिल जाते हैं। तो हर आजकल जिस प्रकार से जो है वो सरकार हर शहर के अंदर लगातार कॉलेजेस जो है वो ओपन करने के प्रयास में है, तो एटलीस्ट हर शहर के अंदर जो है वो आपको डिग्री कॉलेजेस मिल जाएंगे, वहाँ जाकर आप बीकॉम कोर्स कर सकते हैं। बीकॉम कोर्स में क्या है कि बैचलर ऑफ Commerce कहा जाता है इसको, एक डिग्री कोर्स है जिसे हर कॉलेज ने अपने पाठ्यक्रम में शामिल कर रखा है। इस पाठ्यक्रम की अवधि भारतीय कॉलेजों में या विश्वविद्यालय में तीन साल की होती है। विश्वविद्यालय में कैसे होगी मैं आपको बाद में बताऊंगा। दिल्ली, एनसीआर, बेंगलोर, कोलकाता, मुंबई, इस तरह के जो बड़े-बड़े शहर हैं वहाँ पर इसकी जो है वो बहुत ज़्यादा पढ़ाई की जाती है। बीकॉम से अभिप्राय बैचलर ऑफ Commerce से है। Commerce विषय में हम जो कॉमन कॉमन से जो थोड़े से वो सब्जेक्ट जो हम पढ़ेंगे आगे जाकर, मैं कुछ नाम ले देता हूँ, जैसे कि इकोनॉमिक्स हम पढ़ेंगे, इसके अंदर कंप्यूटर एप्लीकेशन हम इसके अंदर पढ़ेंगे, इनकम टैक्स पढ़ेंगे, ऑडिटिंग पढ़ेंगे हम इसके अंदर, स्टैटिस्टिक्स पढ़ेंगे, बैंकिंग पढ़ेंगे हम इसके अंदर, इंश्योरेंस हम पढ़ेंगे, कुछ कंपनीज के एक्ट लॉ वगैरह होते हैं वो हम पढ़ेंगे, बिजनेस स्टडीज़ हम इसके अंदर पढ़ेंगे, मार्केटिंग हम इसके अंदर पढ़ेंगे, बिजनेस एनवायरनमेंट वगैरह हम इसके अंदर सारे के सारे ये बीकॉम के कुछ कोर्सेज हैं जो हम ड्यूरिंग अच्छा ये तीन साल का ये कोर्स होता है बीकॉम बीकॉम ऑनर्स दोनों के दोनों तो थ्री ईयर डिग्री है आफ्टर प्लस टू। चलिए, अगला कोर्स बीबीए या फिर बीसीए। बीबीए क्या है? Bachelor of business business administration, जिसको बीएमएस के नाम से भी जाना जाने लगा है। बिज़नेस मैनेजमेंट में कैरियर बनाने के लिए बैचलर डिग्री है ये, जिसे किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड या विश्वविद्यालय से किसी भी स्ट्रीम में प्लस टू में कम से कम पचास प्रतिशत अंक होने चाहिए। तो Commerce वाले बच्चे के लिए जो है ये दोनों ही कोर्स जो है वो आसान बन जाते हैं, क्योंकि वो बेसिक Commerce या बिजनेस से रिलेटेड चीज़ें जो है वो पहले से ही पढ़ के आता है। यदि आप मैनेजमेंट या एमबीए करना चाहते हैं, बीबीए का जो है वो मास्टर डिग्री जो है एमबीए है, पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री, तो आप प्लस टू के बाद में बीबीए या फिर बीएमएस करने का सही ऑप्शन रहेगा। बैचलर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन या फिर bachelor of management studies, BMS जो मैं बोल रहा हूँ, डिग्री कोर्स, डिग्री लेवल के कोर्सेज हैं। इसे छात्रों को मैनेजमेंट की सही समझ और दृष्टिकोण और डिजाइनिंग वगैरह, प्लानिंग वगैरह करनी जो है वो अच्छे से आ जाती है। बहुत सारे कॉलेज प्लस टू के स्कोर या मेरिट के आधार पर प्रवेश प्रदान करते हैं, लेकिन कुछ कॉलेज ऐसे भी हैं जहां पर एडमिशन लेने के लिए हमें एंट्रेंस टेस्ट देना पड़ता है, मतलब हमें किसी एग्ज़ाम में बैठना पड़ता है, फिर उसकी मेरिट बनती है, फिर जो उसमें बच्चे टॉप करते हैं फिर उनको एडमिशन मिलता है उस टेस्ट के आधार पर जो वो स्कोर लेके आते हैं। लेकिन Commerce के स्टूडेंट को इसे समझने और भी ज़्यादा आसानी हो जाती है। बैचलर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन यानी कि बीबीए जो है वो इन फ्यूचर जाकर हम उसमें मास्टर डिग्री यानी कि एमबीए जो है वो कर सकते हैं इसके अंदर। तो ये बीसीए जो है वो एक bachelor of computer application course है। इसमें हम कंप्यूटर से रिलेटेड जो है वो अपनी स्ट्रीम को आगे बढ़ा सकते हैं। तो Commerce वालों के लिए ये भी एक लाइन ओपन रहती है। दोनों ही तीन साल के कोर्सेज हैं। फिर इसके बाद हमारा आ जाता है बीकॉम एलएलबी और बीएलएलबी। इनको इंटीग्रेटेड कोर्स कहा जाता है, जहां पर दो कोर्सेज एक साथ करवाए जाते हैं वहां पर हम उसको इंटीग्रेटेड कोर्स कहते हैं। तो इसमें क्या हो रहा है कि बीकॉम की डिग्री भी साथ साथ आपको मिलेगी और साथ साथ आप एलएलबी की डिग्री भी लेंगे। पाँच साल का एक कोर्स रहेंगे दोनों के दोनों। तो मतलब आपको बीकॉम की तीन साल वाली डिग्री और साथ में एलएलबी की फाइव ईयर वाली डिग्री मिलेगी। इसको प्रोफेशनल एलएलबी कोर्स भी कहा जाता है। तो इसके भी बहुत बढ़िया स्कोप हैं। देखिए, सिंपल एलएलबी वाला जो है वो लीगल टर्म्स में जो है वो जाकर फाइट करता है, एडवोकेट बनता है, लेकिन जो बीकॉम एलएलबी या बीए एलएलबी वाला होता है वो बहुत सारी इकोनॉमिक इनकम टैक्स से रिलेटेड या डायरेक्ट टैक्स, इनडायरेक्ट टैक्स, जितने भी सारे के टैक्सेस से रिलेटेड आ जाते हैं या ऑडिटिंग वगैरह आ जाती है, बहुत सारे कार्य जो है वो कर पाता है, लीगल ओपिनियन अपने कंपनीज को दे पाता है। तो इसका ज़बरदस्त स्कोप इन फ्यूचर जो है वो हमें नजर आ रहा है। बीकॉम एलएलबी या फिर B B L L B five year का कोर्स है। न्यूनतम पचास प्रतिशत अंक प्लस टू के साथ में इस कोर्स के लिए पात्र माना जाता है, मेरिट बेस पर या फिर एंट्रेंस बेस पर। यूनिवर्सिटी के अंदर जो है वो ये या फिर वेरियस डिफरेंट कॉलेजेस के अंदर भी ये फाइव ईयर का कोर्स जो है वो अवेलेबल है। तो ये फाइव ईयर का कोर्स है इसके बाद अगले कोर्स की अगर हम बात करें तो ये हमारे जो है वो मेजर कोर्सेज आ जाते हैं। हमारे Commerce में इससे, इनसे जो है वो बड़े कोर्सेज हम नहीं मानते हैं, मुश्किल कोर्स हैं, लेकिन पढ़ने वाले के लिए कुछ भी मुश्किल नहीं होता। तो सबसे पहले जो कोर्स आ जाता है C A most demanded course होता है Commerce वाले के लिए। हर Commerce वाला सपना देख के चलता है कि उसे सी ए बनना है। चार्टर्ड अकाउंटेंट कहा जाता है इसको। एक कोर्स है जिसके ज़रिए वाणिज्य छात्र चार्टर्ड अकाउंटेंट बनने के लिए आगे बढ़ते हैं। इसके लिए उम्मीदवार को चार्टर्ड अकाउंटेंट ऑफ़ इंडिया यानी कि आईसीएआई संस्थान के साथ में पंजीकरण करने की आवश्यकता होती है, मतलब वहाँ पर एडमिशन लेना होता है। किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड या विश्वविद्यालय से कुल मिलाकर 50 प्रतिशत अंकों के साथ में प्लस टू पास होना चाहिए। इसके बाद इस कोर्स में एडमिशन लिया जा सकता है। भारतीय चार्टर्ड अकाउंटेंट ऑफ़ इंडिया द्वारा प्रदान की गई चार्टर्ड accountancy की डिग्री Commerce स्ट्रीम के छात्रों में सबसे लोकप्रिय प्रोफेशनल कोर्स है। एक प्रोफेशनल कोर्स होने के नाते यह छात्रों के लिए कई कैरियर का चुनाव जो है वो प्रदान करती है। आगे डिस्कस करेंगे। इसके अतिरिक्त स्वरोजगार भी कर सकते हैं, सेल्फ प्रैक्टिस भी कर सकते हैं, एक स्वतंत्र सीए के रूप में या फिर बहुत सारी बहुराष्ट्रीय कंपनियों में, मतलब अनलिमिटेड डिमांड है। इस तरह का ये कोर्स है। हर जगह जो है वो सीए की आवश्यकता पड़ेगी। कोई भी कंपनी है, कोई भी फैक्ट्री है, कोई भी ऑफ़िस है, वो सभी जो है वो अपने खर्चे से रिलेटेड जो अकाउंट्स मेंटेन करते हैं, विदाउट सीए उनकी ऑथेंटिकेशन ज़ीरो होती है। तो वैल्यू समझ लीजिए, कितने मर्जी आप खाते बना लीजिए, जब तक सीए उसको वेरीफाई नहीं करेगा तब तक उन खातों की वैल्यू ज़ीरो रहेगी। तो most oriented most demanded course जो है वो Commerce स्ट्रीम से रिलेटेड जो है वो सीए रहता है। फिर इसी के जो है वो कंपेयर में एक और कोर्स आ जाता है हमारा सीएस, जिसको कंपनी सेक्रेटरी बोलते हैं हम, कंपनी सचिव। छात्रों के अंदर जो है वो बहुत लोकप्रिय कोर्स है ये भी। इसकी भी सेम वही क्वालिफिकेशन है, प्लस टू के बाद में फिफ्टी परसेंट के साथ हम इसको कर सकते हैं। इसके बाद भी बहुत सारी नौकरियों की अपार संभावनाएँ जो है वो खुल जाती हैं। विभिन्न कंपनियों में जो है वो विभिन्न प्रकार के सेक्रेटरीज की आवश्यकता होती है, तो वहाँ पर मोस्ट डिमांडेड ये वाला कोर्स रहता है। बच्चे जो हैं वो इस कोर्स को, प्रोफेशनल कोर्स को आईसीएसआई के द्वारा जो है वो कर सकते हैं। फिर इसके अलावा हमारा जो है तीसरा इसी से जुड़ा हुआ कोर्स आ जाता है, जिसको सी एम ए या फिर सी डब्ल्यू ए कहा जाता है। कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंट्स के नाम से जो है वो पॉपुलर है। आई सी डब्ल्यू ए इंस्टीट्यूट जो है वो इसको करवाता है। ये तीनों के तीनों समकालीन हैं, लेकिन अगर हम कंपेयर करें तो सी ए जो है वो मोस्ट डिमांडेड रहता है, क्योंकि इसमें ज़्यादा संभावनाएँ हैं। फिर उसके बाद C A then C W A. C W A जो है वो, वो फैक्ट्रीज वगैरह में ज़्यादा होता है, जहाँ पे कंस्ट्रक्शन का काम ज़्यादा होता है, मैन्युफैक्चरिंग का काम ज़्यादा होता है। और सी ए जो है वो कंपनीज वगैरह में ज़्यादा काम होता है, जहाँ पर ऑफिस से रिलेटेड बहुत सारा वर्क होता हो। मतलब जहाँ पर सी डब्ल्यू ए का काम खत्म हो जाता है वहाँ पर सी ए का काम शुरू हो जाता है, और इन दोनों के बीच में लिंकेज का काम जो है वो कंपनी सेक्रेटरी जो है वो करता है। तो ये हमारे तीन मोस्ट डिमांडेड जो है वो कोर्स कॉमन Commerce वाले उसमें स्ट्रीम में रहते हैं।
फिर कुछ मास्टर डिग्रीज हैं जो हमने अभी तक नहीं डिस्कस की हैं, जो हम कर सकते हैं। जो बी कॉम एल एल बी करेगा या सिंपल बी कॉम करेगा या बी कॉम ऑनर्स करेगा, वो एम कॉम कर सकता है। टू ईयर का कोर्स है मास्टर ऑफ Commerce. जिसको टीचिंग लाइन में जाना है एम कॉम करने के बाद में फिर बी एड अगर कर लें और एस टेट कर लें तो हम स्कूल टीचिंग में जा सकते हैं, या एम कॉम करने के बाद में हम नेट का एग्ज़ाम क्लियर कर लें तो हम कॉलेज और यूनिवर्सिटी लेवल पर जा सकते हैं। फिर एक कोर्स आता है एम बी ए, जो हमने B B A, B B A, L L B का जो जिक्र किया था, उसी की मास्टर डिग्री है, मास्टर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन। विभिन्न प्रकार की जो है वो कंपनीज में जो है मार्केटिंग से रिलेटेड, एडवर्टीजमेंट से रिलेटेड बहुत सारे जो है वो वर्क होते हैं जिनको एक एम बी ए होल्डर जो है वो करता है। अगर टीचिंग लाइन में आप जाना चाहें तो एम बी ए के बाद नेट क्लियर करके आप कॉलेज या फिर यूनिवर्सिटीज़ में जा सकते हैं। स्कूल लेवल पर इसका कोई स्कोप नहीं है। फिर इसके अलावा एक और कोर्स है M F C, master of finance and control, नया कोर्स है। इसको भी करके हम जो है वो इसी प्रकार का एम कॉम और एम बी ए से रिलेटेड जो है वो कार्य कर सकते हैं। ये भी नया नया है और नई नई डिमांड में। फिर इसके अलावा एक और कोर्स से जुड़ा होता है, एम बी ई बोलते हैं जिसको, मास्टर ऑफ बिजनेस इकोनॉमिक्स। तो ये सारे जो हैं वो एक तरह के सभी Commerce से रिलेटेड जो है वो मास्टर डिग्रीज जो है वो हमारे लिए फ़ायदेमंद रहती हैं। धन्यवाद करने से पहले थोड़ा सा और मैं आप लोगों को बता दूं कि Commerce में जॉब के लिए अनेक ऑप्शन मिल जाते हैं। जॉब की हमने अभी तक बात नहीं की, हमने सिर्फ Commerce की बात की थी। Commerce में रुचि रखने वाले जो हैं वो स्टूडेंट का सिक्योर फ्यूचर के रूप में हमें बहुत सारी जॉब्स मिल जाती हैं। हम चार्टर्ड अकाउंटेंट बन सकते हैं, हम सी एम ए यानी कि कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग कर सकते हैं, कंपनी सेक्रेटरी वाला हम काम कर सकते हैं। हमारे लिए आ, मतलब अनगिनत जो है वो इस क्षेत्र में जो है वो संभावना है। फिर इसके अलावा इनकम टैक्स वाले जो है वो हम सारे के सारे कार्य कर सकते हैं। हर कर्मचारी को इनकम टैक्स से रिलेटेड जो है वो कार्य पड़ता रहता है। फिर हाँ, आई टी ओ वाला हम काम कर सकते हैं, आयकर अधिकारी जो होते हैं। फिर कंप्यूटर accountancy वाला जो आज के समय पे मोस्ट डिमांडेड जो वर्क है, क्योंकि सभी के सभी कंप्यूटराइज चीज़ें हो रही हैं, तो कंप्यूटर accountancy रिलेटेड हम कर सकते हैं। बैंकिंग के क्षेत्र में हम छा सकते हैं, हमारा कोई कंपटीटर नहीं है बैंकिंग के क्षेत्र में, क्योंकि हम जो है वो अपने सब्जेक्ट जो है वो बैंकिंग वाले पढ़ के आते हैं, तो उनके कंसेप्ट हमारे पहले से क्लियर होते हैं। फिर लागत और कार्य लेखाकार यानी कि कॉस्ट एंड वर्क अकाउंटेंट से रिलेटेड भी हम बहुत सारे जो है वो इस प्रकार के वर्क हमारे को मिलते रहते हैं। तो क्लरिकल काम तो हमारे लिए कुछ भी नहीं होता Commerce वालों के लिए, क्योंकि हम वो सारी चीज़ें जमा घटा गुणा भाग जो है वो आसानी से टिप्स पे करके आते हैं। तो ये हमारा जो है वो वीडियो आज का फोकस था Commerce से रिलेटेड जो स्कोप मुझे आप लोगों के साथ में शेयर करने थे। आप सभी का टेंथ का जो रिजल्ट आ गया था आपके लिए स्ट्रीम चूज़ करने में, होप करता हूँ कि ये वीडियो जो है वो आपकी सहायता करेगी। आप सभी का दिन शुभ रहे।